प्रिया भक्त जन आज हम आपको एक कथा का श्रवन कराने जा रहे हैं जिसके सुन्ने मात्र से ही आपके जीवन में सुख संपत्ती और धन संपदा की वृद्धी होगी तो चलिए कथा को प्रारंब करते हैं अगर आप इस चैनल पर आये हैं तो कथा को अधूरा छोड़ कर म जाएगा भगवान शिव एक महत्वपून देवता है जिनकी पूजा हिंदू धर्म के शैव संप्रदाय में की जाती है वो अब ब्रम्हांट के पुनर निर्मान के लक्षय के साथ उसके विनाश के लिए जिम्मेदार है ये शक्तिशाली देवता अपने विरोधा भासी स् एक मंदिर बनाकर और उनके सम्मान में विशिष्ट अनुष्ठान और प्रार्थना करके की जा सकती है आप पूजा का नियमित अभ्यास भी बनाए रख सकते हैं ताकि आप भगवान शिव से जुड़े रहें एक शांत मंदिर के लिए बैठे हुए शिव प्राप्त करें भगवान शिव को मूर्तियों और चित्रों में ध्यान मुद्रा में बैठे हुए पैर मूल कर और हाथ गोध में रख कर चित्रित किया जा सकता है यदि आप अक्सर छवी के सामने ध्यान करने की योजना बनाते हैं और एक शांत आरामदय स्थान बनाना चाहते हैं तो जो उनके माथे पर खीची गई तीन क्षेतिज रेखाएं हैं एक उर जावान मंदिर के लिए नाचते हुए शिव को चुने नृत्य करते हुए शिव अपने दाहिने पैर को बाहर की और फैलाये हुए और अपनी बाहों को उपर की और उठाये हुए सीधे दिखाई भगवान शिव को शैव धर्म में नृत्य का स्वामी माना जाता है और नाचती हुई शिव की मूर्ती या छवी मंदिर के लिए एक उर जावान जीवान्त वातावरन तैयार करेगी तीन नाचते हुए शिव में बैठे हुए शिव के समान ही विशेशता होंगी लेकिन इसमें आम तोर पर नाचते हुए शिव के चरनों में कुछला हुआ एक राक्षस बौना भी होगा जो मनुष्य के अहनकार और अज्ञानता का प्रतिनिधित्व करता है अपने घर के पूर्बोत्तर कोने में एक वेदी पर मंदिर बनाएं यह क्षेत्रा घर में मूर्तियों के लिए सबसे अच्छा स्थान माना जाता है सुनिश्चित करें कि वेदी एक मेज या काउंटे टॉप पर खड़ी हो और वह स्थान अच्छी प्राक्रुतिक रोश्नी के साथ शान्त और साफ हो आपको शिव को सपश्ट रूप से देखने में सक्षम होना चाहिए क्योंकि यह आपको उनकी पूजा करने के लिए प्रोथसाहित करेगा चार कार्यस्थल पर शिव का मंदिर बनाने से बचें, क्योंकि उनकी उर्जा आमतोर पर स्थान के लिए अत्यदिक प्रबल होती है और वेदी अव्यवस्थित हो सकती है घर में एक मंदिर, जहां आप शांती से पूजा कर सकते हैं, आदर्श है मंदिर में केवल एक भगवान शिव और साधारन, नगना सजावट रखें भगवान शिव की एक से अधिक मूर्ती या छवी रखना अत्यधिक शक्तिशाली हो सकता है और आपके स्थान में विरोधी उर्जा पैदा कर सकता है भगवान शिव उज्वल, भव्य सजावट या प्रसाद का जवाब नहीं देते हैं, इसलिए आप वेदी को केवल सफेद कपड़े से धाक कर रख सकते हैं पूजा कक्ष या ध्यान स्थल मंदिर के सामने रखें पारम पर एक पूजा कक्ष मंदिर के सामने स्थापित किया जाना चाहिए ताकि आप भगवान शिव के सामने आसानी से ध्यान कर सकें पूजा कक्ष साधारन हो सकता है, जिसमें एक वेदी, एक मंच और भगवान शिव की मूर्ती या छवी हो यदि आपके पास बजट है तो आप प्रकाश व्यवस्था और एक उचे मंच या एक सनलगन शेत्र के साथ एक अदेख विस्तृत पूजा काक्ष बना सकते हैं भगवान शिव की पूजा से पहले भगवान गनेश की पूजा करी 6. आप सबसे पहले भगवान गनेश की मूर्ती या प्रतीक की पूजा कर सकते हैं या आप भगवान गनेश को स्वीकार करने के लिए उन्हें मौखिक रूप से संबोधित कर सकते हैं भगवान शिव की पूजा से पहले भगवान गनेश की पूजा करें 6. आप सबसे पहले भगवान गनेश की मूर्ती या प्रतीक की पूजा कर सकते हैं या आप भगवान गनेश को स्वीकार करने के लिए उन्हें मौखिक रूप से संबोधित कर सकते हैं दिन में कम से कम एक बार घर पर या किसी मंदिर में भगवान शिव की प्रार्थना करें एक दिन चर्या बनाए जहां आप अपने दिन की शुरुवात करने के लिए सुबह भगवान शिव की पूजा या प्रार्थना करें या रात को सोने से पहले आराम करें पूजा के रूप में मंदिर के सामने भगवान शिव का ध्यान करें आप भगवान शिव की पूजा करने के लिए शेव धर्म की प्रार्थनाओं, मंत्रों और ग्रंथों का जाप भी कर सकते हैं यदि आप पूजा करने के लिए किसी मंदिर में जाते हैं, तो हिंदू पुजारी आपको मंदिर की सेवा के हिस्से के रूप में भगवान शिव का जाप करने के लिए ले जा सकता है। विशेश रूप से सुमवार को दूध, बिल्व पत्र या अनाज जैसे प्रसाद चड़ाएं। हालांकि आप किसी भी दिन भगवान शिव से प्रार्थना कर सकते हैं, सुमवार को हिंदू धर में पूजा का पवित्र दिन माना जाता है। ठंडा दूध, पारंपरिक बिल्व पत्र, या जो, बाजरा, चावल और गेहुं जैसे अनाज भगवान शिव को अर्पित करना अच्छा माना जाता है। प्रसाद से भगवान की कृपा बढ़ सकती है। आठ नारियल पानी, हल्दी, केतकी के फूल और कुमकुम जैसे प्रसाद से बचें, क्योंकि इन्हें भगवान शिव को चड़ाना अप्शकुन माना जाता है। श्रावन मा के दौरान भगवान शिव की पूजा करी। श्रावन मास जुलाई अगस्त में आता है और भगवान शिव की पूजा के लिए ये बहुत ही शुब महीना माना जाता है। भारत में इस महीने के दौरान बड़े उत्साव आयोजित किये जाते हैं और साथी उपवास और प्रार्थना जैसी कठोर प्रथाएं भी आयोजित की जाती हैं। ये सप्ताह में या हर दिन कई बार शिव की पूजा करने के लिए मंदिरों में जाने का भी समय है। आप इस शुब समय के दौरान मंदिर में शिव की पूजा करने और प्रसाद चड़ाने के लिए मंत्रों और प्रार्थनाओं का जाप भी कर सकते हैं। भेर में अपने शिव मंदिर को साफ और सुव्यवस्थित रखें। मंदिर को नियमित रूप से साफ करके उसका रखरखाव करे ताकि यह भगवान शिव के लिए प्रस्तुत हो सके। सुनिश्चित करे कि मंदिर पर कोई मलबा या अव्यवस्था न हो, क्योंकि यह भगवान शिव की उर्जा को अवरुद्ध कर सकता है। आप भगवान शिव को अलग-अलग प्रसाद भी चड़ा सकते हैं और पुराना प्रसाद हटा भी सकते हैं। सप्ताह में एक बार भगवान शिव के अन्या अन्यायों के साथ श्रवनम का अभ्यास करी। श्रवनम अन्य भगवान शिव भक्तों और अन्यायों का एक समूह है। सभाई किसी के घर में किसी धार्मिक स्थल पर या किसी हिंदु मंदिर में हो सकती हैं, अक्सर सोमवार को जो भगवान शिव के सम्मान का दिन है। सभाया अपके पूजा अभ्यास और भगवान शिव के साथ आपके संबंध को मजबूत करने का एक अच्छा तरीका है। अपने क्षेत्र में भगवान शिव के अन्या अन्यायों की तलाश करें और सुझाव दे कि आप एक साथ श्रवनम का अभ्यास करें। फिर आप अपनी पूजा पध्धती को मजबूत करने के लिए नियमित सभाय आयोजित कर सकते हैं। अपनी पूजा को गेहरा करने के लिए किसी मंदिर में भगवान शिव के उतसव में शामिल हूँ। हिंदू मंदिरों में अकसर भगवान शिव की पूजा की जाती है, खासकर सोमवार रूप से जाने से भगवान शिव की आपकी पूजा को गहरा करने में मदद मिल सकती है, खास कर यदि आप विभिन मंत्रों, प्रार्थनाओं और ध्यान प्रथाओं को सीखना चाहते हैं. प्रार्थनाओं झाल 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 झाल